नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे पैरों को भी हमारे चेहरे की तरह उतनी ही देखभाल की आवश्यकता होती है, लेकिन कई बार हमारी लापरवाही की वजह से हमारी एड़ियों में दरारें तक फट जाती हैं और कभी-कभी तो इनमें खून भी निकलने लगता है। हम चलने फिरने में भी असमर्थ हो जाते हैं, यहाँ तक कि हम किसी शादी या फंक्शन में भी जाने से शर्माते हैं, शर्म महसूस करते हैं। आज हम आपको फटी एड़ियों के उपचार के ऐसे ghareluupay इस वीडियो में बताएंगे जो आपकी फटी एड़ियों को मात्र कुछ ही दिनों में सुंदर, मुलायम और आकर्षक चमकीले बना सकते हैं। दोस्तों, फटी एड़ियों का इलाज जानने से पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर एड़ियां फटती क्यों हैं। एड़ियां फटने का मुख्य कारण ठीक से साफ सफाई ना करना होता है। ज़्यादातर महिलाएं व्यस्त रहती हैं और व्यस्त रहने के कारण स्नान आदि जल्दी जल्दी कर लेती हैं और पैरों को अच्छी तरह से साफ नहीं कर पाती, जिससे एड़ियों पर मैल इकट्ठा होने लगती है, मैल जम जाती है और कुछ दिन के बाद इसी वजह से एड़ियों में दरारें फटने लगती हैं। कई बार जरूरी पोषक तत्व जैसे कैल्शियम और आयरन की वजह से भी एड़ियां फटने लगती हैं और इसका मुख्य कारण हमारे आहार में, हमारे भोजन में इन पोषक तत्वों की कमी का होना होता है, जिसकी वजह से हमारी एड़ियां फटने लगती हैं। घरों में ज़्यादातर स्त्रियां जो होती हैं, महिलाएं होती हैं, बिना चप्पल पहने ही घर का ज़्यादातर काम कामकाज कर लेती हैं और ये भी एड़ियां फटने का एक मुख्य कारण माना जाता है। ज़्यादातर पानी में पैर रखने से या फिर पैरों को गीले रखने से भी एड़ियां फटने लगती हैं। एड़ियां फटने की ज़्यादा समस्या सर्दियों में होती है, क्योंकि सर्दियों में ब्लड का जो सर्कुलेशन होता है वो गर्मियों की अपेक्षा थोड़ा कम होता है और जिसकी वजह से पर्याप्त ब्लड एड़ियों की जो त्वचा है वहाँ तक नहीं पहुँच पाता और कई सारे पोषक तत्व भी इसी वजह से एड़ियों की त्वचा तक नहीं पहुँच पाते। रिजल्ट ये होता है कि कुछ ही दिन के बाद हमारी एड़ियाँ फटने लगती हैं, एड़ियों में बड़ी-बड़ी दरारें होने लगती हैं। लेकिन यहाँ जो ghareluupay हम आपको इस वीडियो में बताएंगे वो आपकी फटी एड़ियों को मात्र कुछ ही दिनों में सुंदर, मुलायम और चमकदार बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वो ghareluupay क्या हैं वो आपको बताते हैं। सबसे पहला तरीका है दोस्तों, एक कटोरी मधुमक्खी वाला मोम लेकर उसे धीमी आंच पर आप गर्म कर लें और जब अच्छी तरह से वो गर्म हो जाए तो उसमें आधा कटोरी सरसों का तेल आप मिला लें। अब एक अलग बर्तन लेकर उसमें साधारण पानी लेकर उस पानी में इसको छान लें और थोड़ी देर के बाद इसको रखा रहने दें, थोड़ी देर तक इसको रखा रहने दें। ये जो मिश्रण है आपका तली में बैठ जाएगा और ऊपर से आप पानी को उतार कर फेंक दें और नीचे का जो मिश्रण है उसे एक कांच की शीशी में आप भरकर रख लें। इस मिश्रण को लगाने से पहले बोरेक्स पाउडर मिले हुए पानी में लगभग 10 मिनट तक आप अपने पैरों को रखा रहने दें, उनको डुबो कर रखें। पानी से निकालकर अच्छी तरह से किसी कपड़े से पोंछकर उनको सुखा लें और सूखने के बाद इस मिश्रण को आप अपनी फटी एड़ियों पर लगाएं। दोस्तों, इस मिश्रण को हमेशा रात को ही इस्तेमाल करें। इसे लगातार प्रयोग से आपकी जो फटी एड़ियां हैं, आपकी जो एड़ियों में दरारें फटी हुई हैं, वो बहुत जल्दी आपकी ठीक हो जाएंगी और मात्र एक हफ्ते में ही आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका देखने को मिलेगा।
दूसरा उपाय, नींबू और गुलाब जल हमारी त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं, बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच गुलाब का जल और एक चम्मच अरंडी का तेल यानी कि कैस्टर ऑयल ले लीजिए। तीनों को बराबर मात्रा में लेकर अच्छी तरह से आप उनको मिक्स कर लें, एक मिश्रण तैयार कर लें। इस मिश्रण से रात को सोने से पहले अपनी एड़ियों पर हल्की हल्की मालिश करें। बड़ी बड़ी दरारें भी इसके प्रयोग से ठीक हो सकती हैं। ये एक बहुत ही अच्छा उपाय है आपकी फटी एड़ियों को ठीक करने का। तीसरा उपाय, एक चम्मच शुद्ध मोम और एक चम्मच देसी घी को मिलाकर दोनों को गर्म कर लें और आंच से उतार कर रुई की सहायता से एक एक बूंद एड़ियों की फटी दरारों में आप टपकाते जाएं। इससे आपके पैरों की सिकाई भी हो जाएगी और जो फटी एड़ियां हैं उनमें भी आपको काफ़ी आराम देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जिन्हें इस्तेमाल करके आप अपनी फटी एड़ियों से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो इसे शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आप सभी को नमस्ते, जय हिंद।